एक बड़ा सवाल ये भी है कि क्या पार्टी यहाँ पर shivraj singh chauhan को बाहर का रास्ता दिखा सकती है?
देखिए, shivraj singh chauhan को पार्टी से बाहर का रास्ता तो दिखा ही दिया है। आपने देखा होगा कि जो मध्य प्रदेश से पूरी तरह से हटा दिए जाते हैं, दक्षिण भारत की जिम्मेदारी सौंप दी जाती है, वहाँ हैदराबाद भी चले जाते हैं, बयानबाजी shivraj singh chauhan करते हुए नजर आते हैं। लेकिन उसके बाद क्या होगा? उसके बाद क्या यहाँ पर प्रधानमंत्री बना दिए जाएंगे? बिल्कुल नहीं होगा ऐसा कुछ। मुख्यमंत्री का पद छीना, यहाँ पर केंद्र में कोई जगह दे दी जाएगी। मात्र भर सिर्फ ज्योतिरादित्य सिंधिया का जो कद भारतीय जनता पार्टी में अब रह गया है, वही कद यहाँ पर shivraj singh chauhan का रह जाएगा। यहाँ पर कोई बड़ी उपलब्धि या कोई बड़े मुकाम पर shivraj singh chauhan पहुंचते हुए नजर नहीं आएंगे, क्योंकि आप देखिए कि आज भी लाडली बहनों की बात करें तो वो उन्हें मुख्यमंत्री के रूप में आज भी देखती हैं। आज भी shivraj singh chauhan अपनी ही पार्टी को चुनौतियां देते हुए ये कहते हैं कि मामा का घर मौजूद है, कोई भी समस्या हो तो सीधे घर पर चले आइए। यानी कि वो कह रहे हैं कि मोहन सिंह यादव के पास जाने की जरूरत नहीं है, हमारा घर सामने है, आप आइए, हम आपकी समस्याओं को सुलझाएंगे। तो ये चुनौतियां दी हैं और इसी चुनौतियों के साथ देखा जाए तो भारतीय जनता पार्टी भी कोई कड़ा एक्शन ले सकती है।
और यहाँ पर एक महत्वपूर्ण सवाल होगा कि क्या पार्टी का विरोध देखकर, क्या लगातार जो उनके बेटे के ऊपर वार चल रहे हैं, क्या वो उसको देखते हुए अपने बेटे को अब यहाँ पर सक्रियता से जो उनके बेटे सक्रिय हुए हैं राजनीति में, क्या उसे दरकिनार वो करते नजर आएंगे या अपने बेटे के खिलाफ ही क्या वो बयान देंगे या फिर उस बयान को वो डिफेंड पब्लिकली करेंगे?
देखिए, अपने बेटे के खिलाफ तो कैसे जा सकते हैं, क्योंकि अगर परिवार की बात आती है, अगर राजनीति में आ रहे हैं तो ऐसे बयानबाजी तो देते रहेंगे। अगर ऐसे में बचाव किया जाएगा तो shivraj singh chauhan अपने बेटे कार्तिकेय का तो बचाव करेंगे, कहीं ना कहीं ये भी समझाते हुए नजर आएंगे कि अभी आपके पास बहुत समय है, आप इंतजार करिए, लेकिन ऐसे बयानबाजी मत कीजिए कि सीधा पार्टी पर ही हमला किया जाए। तो ये तमाम तरीके से देखा जाए तो shivraj singh chauhan यहाँ पर सूझबूझ से काम ले रहे हैं और इसलिए यहाँ पर किश्तों में भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ भी बोल रहे हैं और वहीं भारतीय जनता पार्टी का समर्थन करते हुए भी नजर आ रहे हैं।
तो लगातार यहाँ पर मध्य प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी अपने नेताओं की वजह से ही घिरती हुई नजर आ रही है। देखा जाए तो हिंदी भाषा में लोकसभा सीटों के हिसाब से मध्य प्रदेश भी जरूरी है। अगर आपने यहाँ पर हिंदी भाषा राज्यों में विधानसभा अगर इतने अच्छे मार्जिन से जीता है तो कहीं ना कहीं लोकसभा में जीतना भी, या अगर लोकसभा में अगर आप थोड़े से भी डगमगाते हैं तो बड़ा सवाल ये खड़ा करता है। तो देखना होगा इस बयान के बाद बीजेपी की स्थिति लोकसभा चुनाव में क्या होने वाली है। बाकी और भी ऐसी खबरें जानने के लिए देखते रहिए SPN9news। धन्यवाद।